नमस्कार, प्रणाम। मैं Aman Albela Yadav गीतकार।
आपकी गीतकार बनने का सफ़र कैसे शुरू हुआ? सुनने में आया कि आप जॉब करते थे Railway में, आप एलएलबी के वकालत की भी डिग्री लिए हैं, इसके बावजूद आप सब छोड़ करके गीतकार ही बनने का फैसला क्यों किया?
अच्छा लगा मुझे, लगा कि अगर Railway में नौकरी करेंगे तो कुछ ही लोग जान पाएँगे और इससे ऐसा कुछ करें ताकि बाद में भी लोग मुझे याद करें, रहे ना रहें। और इसलिए मैंने ये फैसला लिया कि जन जन तक मैं पहुँचूँ और मेरा नाम हो, सब लोग मुझे जाने। मैं बहुत पहले से लिख रहा था टूटी फूटी भाषा में और ये प्रेरणा थोड़ा बहुत तो मेरे भैया गाते होते थे घर में। हाँ।
और सबसे ज़्यादा सहयोग किनका मिला?
ये कामयाबी का?
हाँ, गीत लिखने का जो अब तक जो है आप लिखे हैं।
गीत मैं बहुत पहले से भी कुछ लिखा था, पर ये ककोलत का झरना जो गाना आया मेरा, वो गाना जीवन मेरा चेंज कर दिया।
उस गाने को किसने गाया था?
गुंजन भैया ने। सो गाना तो वही गाए लगभग निन्यानवे परसेंट या सौ परसेंट सब वही गाए।
कह सकते हैं कि गुंजन सिंह जी ने आपको सपोर्ट किया।
हाँ हाँ, मेरे जीवन में उनका सबसे बड़ा योगदान है। योगदान की सब कुछ वही है। आज मगही भाषा में हमने जन्म लिया तो लगा कि गाना आता ही नहीं था ये इस भाषा में। फिर हमने सोचा कि जिस भाषा में मैंने जन्म लिया उस भाषा में गाना क्यों ना बने, और फिर हमने लिखना शुरू किया और भैया गाने लगे तो गुंजन भैया लगभग दो सौ गाना गाए मेरा, ठीक है ना।
जी।
और इस भाषा में मगही आज मेरे ख्याल से जैसे कि भारत से अलग विदेशों में, जैसे अट्ठारह उन्नीस देशों में ये मने मगही जहाँ भोजपुरी बजती है, सुनी जाती है विदेशों में, वहाँ मगही सुनी जाती है। जैसे Saudi Arab, Mauritius, Fiji, Qatar, Doha, Oman, Guyana, Indonesia, Java, Sumatra, Bhutan, Myanmar, ये बांग्लादेश, नेपाल, इन सभी लगभग अट्ठारह उन्नीस देशों में मगही भाषा सुनी जाती है विदेशों में।
जी, यहाँ।